हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आपका ट्रेन इंक्वायरी पर। और आज की ट्रेन जानकारी में अयोध्या धाम जंक्शन श्री राम मंदिर के लिए दिल्ली, पुरानी दिल्ली आनंद विहार टर्मिनल से कौन कौन सी ट्रेनें चलती हैं इसके बारे में डिटेल में बताने वाला हूँ। वीडियो को शुरू करने से पहले हमेशा की तरह रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आप चैनल पर नहीं सब्सक्राइब नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले। और जब से प्राण प्रतिष्ठा श्री राम जन्मभूमि अयोध्या में की गई है बाईस एक दो हज़ार चौबीस से, तो काफ़ी सारे कमेंट्स आ रहे हैं अयोध्या कैसे पहुंचा जाए। काफ़ी सारी लंबी चौड़ी लिस्ट जो है वो स्पेशल ट्रेनों की है, लेकिन उनमें अभी बुकिंग अवेलेबल नहीं है। तो अगर राम मंदिर, श्री राम मंदिर के अयोध्या दर्शन के लिए अगर आप जाना चाहते हैं तो नई दिल्ली अगर आप पहुंच जाते हैं तो वहां से आनंद विहार, नई दिल्ली, पुरानी दिल्ली से अयोध्या जाने वाली सभी ट्रेनों के बारे में आज आपको मैं इस वीडियो में डिटेल में बताने वाला हूँ। देखिए, अगर रूट मैप की बात करूँ तो नई दिल्ली, पुरानी दिल्ली या आनंद विहार टर्मिनल से अयोध्या पहुँचने के लिए लगभग आपको जो है वो 625 किलोमीटर की दूरी को जो है तय करना पड़ेगा। इसमें जो है वो सबसे शॉर्टेस्ट रूट जो है वो मुरादाबाद, बरेली, शाहजहाँपुर, लखनऊ, चारबाग होती हुई जो है वो बाराबंकी और वहाँ से एक रूट जो है वो अयोध्या कैंट के लिए निकलता है। अयोध्या कैंट जंक्शन, जिसका पुराना नाम फैज़ाबाद था, इसी के सात किलोमीटर नज़दीक आपको मैं थोड़ा जूम करके दिखा देता हूँ अयोध्या धाम जंक्शन, जिसे अयोध्या कहते थे, अब इसका नाम जो है अयोध्या धाम जंक्शन रखा गया है। यहाँ आप जो है पहुँच सकते हैं। इसके अलावा अगर आप मनकापुर यानी आप गोरखपुर वाली लाइन पे गोंडा से आगे जाते हैं, यहाँ भी उतर सकते हैं। सैंतीस किलोमीटर की दूरी है, पंद्रह ट्रेनें रेगुलर चलती हैं। और इसके अलावा अगर आप नीचे की तरफ अगर मैं बात करूँ, मतलब सुल्तानपुर अगर उतरते हैं तो यहाँ से भी जो है वो नज़दीक है, ये यहाँ से भी आपको ट्रेन की सर्विस मिल जाएगी। या बाराबंकी से लगभग एक सौ पाँच छः छः किलोमीटर की दूरी है और काफ़ी सारी ट्रेनें यहाँ से अवेलेबल है। बनारस से भी आपको यहाँ के लिए ट्रेन मिल सकती है। आज अगर मैं बात करूँ तो दस ट्रेनों के बारे में बात करूँगा जो कि दिल्ली से चलती हैं। हालांकि एक स्पेशल ट्रेन थी हिसार से जो चलने वाली है, उसको मैंने छोड़ दिया है। तो सबसे शॉर्टेस्ट रूट 624 किलोमीटर पुरानी दिल्ली, मुरादाबाद, बरेली, शाहजहाँपुर, लखनऊ, चारबाग, अयोध्या कैंट के रास्ते। तो पहली ट्रेन यहाँ जो है वो 11 घंटे और 25 मिनट का समय केवल बुधवार को चलती है। भगत की कोठी जोधपुर से आती है पंद्रह हज़ार छः सौ तेईस। कामाख्या गुवाहाटी के लिए जाने वाली ट्रेन चार पचपन पे सुबह रवाना होकर ये ट्रेन जो है वो लखनऊ के रास्ते शाम को चार बजकर बीस मिनट पे अयोध्या कैंट के जंक्शन पहुंचती है, अयोध्या धाम से सात किलोमीटर पहले। बाईस हज़ार चार सौ छब्बीस बुधवार को छोड़कर हफ्ते में छः दिन हाल ही में शुरू की गई एट कोच वंदे भारत एक्सप्रेस सबसे शॉर्टेस्ट, सबसे फास्टेस्ट ट्रेन आठ घंटे बीस मिनट का समय कानपुर के रास्ते चलती है छः बजे दस मिनट पे, दोपहर में दो बजकर तीस मिनट पे अयोध्या कैंट पूरी तरह से रिजर्व ट्रेन। आनंद विहार टर्मिनल से मऊ के लिए चलने वाली गाड़ी संख्या पंद्रह हज़ार छब्बीस और ये ट्रेन जो है वो चलती है हफ्ते में दो दिन सोमवार और बुधवार को आनंद विहार टर्मिनल से दोपहर में एक बजकर पच्चीस मिनट पे और अयोध्या कैंट पहुंचती है ट्रेन शाम रात को ग्यारह बजकर अड़तालीस मिनट पे। स्लीपर साधारण श्रेणी के डिब्बे इसमें मिलेंगे, एसी के अवेलेबल रहेगा। लोकनायक एक्सप्रेस दिल्ली से चलकर छपरा के लिए जाने वाली गाड़ी संख्या पंद्रह हज़ार एक सौ सोलह। केवल रविवार को ये ट्रेन दोपहर में दो बजे चलती है और अयोध्या धाम के बजाय अयोध्या कैंट जंक्शन पहुँचती है। अगले दिन सुबह चार बजकर बीस मिनट पे चौदह घंटे और बीस मिनट का समय ये ट्रेन लेती है और ये ट्रेन जो है वो चंदौसी के रास्ते चलती है। स्लीपर साधारण श्रेणी में एसी के कोच मिलेंगे। हाल ही में शुरू की पंद्रह हज़ार पाँच सौ अट्ठावन Anand Vihar terminus Darbhanga Amrit Bharat express train. मंगलवार व शुक्रवार को चलती दोपहर में तीन बजकर दस मिनट पर आनंद विहार टर्मिनल से दस घंटे का समय कानपुर के रास्ते ये ट्रेन जो है वो पहुँचती है रात को एक बजकर दस मिनट पे अयोध्या धाम जंक्शन, यानी ये ट्रेन आपको अयोध्या धाम जंक्शन ही उतारती है। स्लीपर व साधारण श्रेणी के डिब्बे आपको इसमें मिल जाएँगे। और इसी कड़ी में अगली ट्रेन जो है वो सद्भावना एक्सप्रेस है, गाड़ी संख्या चौदह हज़ार अट्ठारह आनंद विहार टर्मिनल से रक्सौल के बीच में चलने वाली ट्रेन। और ये ट्रेन भी जो है वो हफ्ते में बुधवार को चलती है दोपहर में चार बजकर तीस मिनट पे शाम को आनंद विहार टर्मिनल से। और ये ट्रेन भी जो है वो चंदौसी के रास्ते चलती है। अयोध्या धाम जंक्शन ये ट्रेन पहुँचती है अगले दिन छः बजकर अट्ठाईस मिनट पे। परफेक्ट ओवरनाइट ट्रेन है। AC three tier economy first class second third AC sleeper व साधारण श्रेणी के कोच इस ट्रेन में आपको मिल जाएँगे। अगली ट्रेन जो है वो अयोध्या एक्सप्रेस है, गाड़ी संख्या चौदह हज़ार दो सौ छः, जो कि दिल्ली से अयोध्या कैंट के बीच में रोज़ाना चलने वाली ट्रेन है। और ये ट्रेन जो है वो बारह घंटे और पचपन मिनट का जो है वो समय लेती है। लखनऊ और मुरादाबाद के रास्ते ट्रेन चलती है। शाम को छः बजकर बीस मिनट पे पुरानी दिल्ली से अयोध्या कैंट पहुँचती है सुबह सात बजकर पंद्रह मिनट पे। साधारण श्रेणी sleeper AC three tier AC two tier first class के कोच आपको मिल जाएँगे। परफेक्ट ओवरनाइट ट्रेन है। इसके अलावा अगली ट्रेन भी जो है परफेक्ट ओवरनाइट ट्रेन डेली चलने वाली सुपरफास्ट पुरानी दिल्ली से आजमगढ़ के बीच में चलने वाली कैफियत एक्सप्रेस और ये ट्रेन बारह हज़ार दो सौ छब्बीस रोजाना ट्रेन आठ पच्चीस पे पुरानी दिल्ली जंक्शन से रवाना होकर अयोध्या धाम जंक्शन पहुँचते सुबह छः बजकर छप्पन मिनट पे दस घंटे इकतीस मिनट का समय और ये ट्रेन कानपुर सेंट्रल के रास्ते चलती है। स्लीपर साधारण श्रेणी AC three tier AC two tier व फ़र्स्ट क्लास के कोच इसमें आपको जो है वो आसानी से मिल जाएँगे। अगली ट्रेन जो है ये चलती है गरीब नवाज़ एक्सप्रेस अजमेर से किशनगंज बिहार के बीच में त्रिसाप्ताहिक ट्रेन गाड़ी संख्या पंद्रह हज़ार सात सौ सोलह। और ये ट्रेन हफ़्ते में सोमवार, मंगलवार व बृहस्पतिवार को चलती है रात को आठ बजकर पैंतीस मिनट पर पुरानी दिल्ली जंक्शन से। और ये ट्रेन जो है अयोध्या के अयोध्या जब पहुँचती है, अयोध्या कैंट जंक्शन में लखनऊ मुरादाबाद के रास्ते सुबह सात बजकर तिरपन मिनट पे साधारण श्रेणी स्लीपर एसी थ्री टायर व फ़र्स्ट क्लास के कोच आपको इसमें मिल जाएँगे। और अगली जो ट्रेन है ये हफ़्ते में चार दिन चलने वाली फरक्का एक्सप्रेस है। हालाँकि 26 जनवरी 2024 से इस ट्रेन को बठिंडा से रोहतक जींद जाखल के रास्ते, पुरानी दिल्ली के रास्ते सेम टाइमिंग से चलाया जाएगा। और ये ट्रेन हफ़्ते में चार दिन चलती है, रात को नौ बजकर चालीस मिनट पे रविवार, मंगलवार, बृहस्पतिवार व शुक्रवार को पुरानी दिल्ली जंक्शन से और ये ट्रेन जो है कानपुर के रास्ते चलती है ट्रेन और अगले दिन दस बजकर इक्कीस मिनट पे अयोध्या धाम जंक्शन पहुंचेगी। AC three tier economy, second AC, third AC sleeper और साधारण श्रेणी के कोच इसमें आपको मिल जाएंगे। तो आज की ट्रेन जानकारी उन दस ट्रेनों के बारे में थी जिन्हें आप दिल्ली से पकड़ कर अयोध्या धाम जंक्शन पहुंच सकते हैं। जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर नहीं है तो सब्सक्राइब करें। वीडियो से संबंधित या अयोध्या पहुंचने से संबंधित कोई ट्रेन जानकारी हो तो आप मुझे कमेंट जरूर कर सकते हैं। मैं मिलता हूं आपसे रेलवे की किसी नई अपडेट में, तब तक के लिए जय हिंद।